जब तक आप इस story को 70% तक देख लेंगे तब तक भी आपको ऐसा ही लगता रहेगा कि ये तो सब कुछ एक बकवास है, मैं आपको क्या बता रहा हूं। बट रिमेंबर, जैसे ही आप इस वीडियो का एंड सुनेंगे तब आपको वो सारी चीजें आपस में जुड़ती हुई नजर आएंगी। बट आप भी मुझसे जुड़े हुए हैं इस लाइक बटन नाम के तार की वजह से। आप इस लाइक बटन के तार को जोड़ दें, इसको दबा दें, साथ ही इसके ऊपर टेप लगाते हुए सब्सक्राइब बटन को भी दबा दें, कमेंट्स में पिक में लिख दें let's dive in. दिसंबर 1986 में हमारे भारत के ही आगरा के पास एक छोटे से गांव में शांति सिंह नाम की एक महिला अपने खाट के ऊपर बैठकर अपने सामने अपने छोटे से बच्चे को सहला रही थी। बट एकदम से उस बच्चे को कुछ झटका सा लगा और वो उस खाट से उतरकर इधर उधर बहुत ही गुस्से में भागने लगा। असल में इस बच्चे का नाम टीटू सिंह और ये टीटू अब आने वाले 30 मिनटों तक पूरे खाट के चारों तरफ इधर उधर बहुत ही गुस्से में भागता रहा। जो भी चीज़ उसको रास्ते में पड़ी हुई मिलती वो या तो उसको लात मार देता या फिर उसको उठाकर इधर उधर फेंक देता। क्यों? क्योंकि वो अंदर से बहुत ज्यादा गुस्सा हो चुका था। खाट पर बैठी हुई शांति ने भी अपने बेटे टीटू को रोकने की कोशिश नहीं करी क्योंकि वो इसके लिए बिल्कुल भी नई चीज नहीं थी। पिछले बहुत लंबे टाइम से इसको ऐसे ही दौरे पड़ रहे थे और जैसे ही वो दौरे टीटू को स्टार्ट होते वो पूरे घर में ऐसे ही बहुत गुस्से में भागता, बहुत जोर जोर से चिल्लाता। इनफैक्ट यहाँ शांति को भी पता था कि उसके इस चिल्लाने से, उसके इस तरीके से रोने से साइड में रहने वाले पड़ोसियों को भी बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील होता होगा, वो भी परेशान होते होंगे। बट शांति यहाँ कुछ भी नहीं कर सकती थी टीटू को शांत करवाने के लिए। जब शुरुआत में टीटू को इस तरीके के अटैक्स आने शुरू हुए थे तब उसके माता पिता को लग रहा था कि हो सकता है उसकी कोई चीज़ गुम हो गई हो या फिर उसकी किसी बच्चे के साथ बहस हो गई हो, हो सकता है उस वजह से गुस्सा हो। बट जब दोनों माता पिता ने इस चीज को गहराई से देखा तो उनको कुछ भी समझ नहीं आया, ना ही उसकी कोई लड़ाई हुई, ना ही उसका कोई खिलौना गुम हुआ। तो असल में ये माता पिता को भी समझ नहीं आया कि आखिर उनके बेटे टीटू के साथ क्या चल रहा है, वो इस तरीके के पैनिक अटैक्स क्यों दिखा रहा है। माता पिता ने भी अपने तरीके से पता लगाने की कोशिश करी कि आखिर ऐसी क्या चीज है जो उनके बेटे को परेशान कर रही है, वो इस तरीके से बहुत ज्यादा मेंटली डिस्टर्ब होता जा रहा है। वो उसको उठाकर डॉक्टर के पास भी लेकर गए, बट जिस लोकल डॉक्टर ने टीटू को देखा उस डॉक्टर ने भी कह दिया कि टीटू एकदम स्वस्थ है, उसके शरीर के अंदर कोई भी बीमारी नहीं है, हो सकता है जो उसको पैनिक अटैक्स आ रहे हो वो उसकी कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो। खैर अब काफी देर बीत चुकी थी टीटू को इस तरीके से अपना गुस्सा दिखाते हुए, तो शांति सिंह खड़ी हुई, उसने टीटू को पकड़ने की कोशिश करी और जैसे उसने टीटू को अपनी गोदी में पकड़ा उसी टाइम पर टीटू ने अपनी गोदी तुड़वाने की कोशिश करी, उसने अपनी मां को धक्का दिया, अपने आप को छुड़वाने की कोशिश करी और फाइनली वो इसमें सफल भी हो गया। अपनी मां की गोदी से निकलकर अपने कमरे से बाहर निकला और बाहर जाकर उसी तरीके से वो पूरे घर के अंदर घूमने लगा बहुत ज्यादा गुस्से के अंदर। घर में अब और भी मेंबर्स थे और उन सबको पता था कि टीटू का ये सब करने की आदत है और उन्होंने किसी ने भी टीटू को रोकने की कोशिश नहीं करी और टीटू घूमते घूमते सीधा अपने घर की किचन में गया, वहां से एक प्लेट उठाकर बहुत जोर से उसने नीचे फर्श के ऊपर देकर मारी और ये आवाज टीटू की मां शांति सिंह के कानों में भी गई। वो प्लेट टूटने की, वो अपनी खाट से उठी, सीधा किचन में आई और उसने देखा कि टीटू उसी टूटे हुए कंच की प्लेट के ऊपर खड़ा हुआ है। जिसके बाद शांति ने टीटू को गोदी में उठाया ताकि वो कांच उसके पैरों में ना लग जाए या फिर टीटू कुछ और चीज ना तोड़े। वो उसको किचन से उठाकर शांति ने टीटू को सीधा उसके कमरे में बंद कर दिया, बाहर से कुंडी लगा दी और जस्ट अब वो दीवार के सहारे खड़ी थी, वेट कर रही थी कि कब वो टीटू का पैनिक अटैक खत्म हो और वो उसको कमरे से बाहर निकाले, क्योंकि खाने पीने का भी टाइम हो चुका था। बट अंदर कमरे में टीटू बहुत जोर जोर से उस दरवाजे के ऊपर ठक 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 मारने लगा। वो लाते मार रहा था, मुक्के मार रहा था, किसी भी तरीके से उस दरवाजे को खुलवाना चाह रहा था। बट शांति ने वो दरवाजा नहीं खोला। वो जस्ट वेट कर रही थी कि टीटू अब शांत होगा, टीटू अब शांत होगा। और फाइनली कुछ मिनटों तक और इंतजार करने के बाद बाहर खड़ी हुई शांति सिंह को कानों के अंदर वो वर्ड सुनाई दिए जिसको सुनकर वो बहुत ज़्यादा खुश हुई। जी हाँ, खुश भी हो रही थी और उसको बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग भी लग रहा था कि आखिर ये हमेशा अपने पैनिक अटैक्स के बाद ये वर्ड्स क्यों बोलता है। जी हाँ, टीटू अंदर बेड के ऊपर बैठे बैठे बहुत जोर जोर से शर शर्मा शर शर्मा बार बार बोल रहा था और ये चीज़ ऑब्वियसली नॉनसेंस थी शांति सिंह के लिए कि आखिर इस चीज़ का मतलब क्या है। जब भी उसको ये पैनिक अटैक्स आते हैं, वो पैनिक अटैक्स खत्म होने के बाद वो एंड में बहुत जोर जोर से शर शर्मा शर शर्मा चिल्लाता है। शांति ने बाहर खड़े खड़े ही चिल्लाना शुरू किया टीटू की तरफ कि आखिर इस शर शर्मा का मतलब क्या है, मुझे बस इस चीज का एक बार मतलब बता दो ताकि मैं इस चीज का कोई सोल्यूशन निकाल सकूं। बट टीटू ने कोई भी रिप्लाई नहीं दिया। असल में टीटू की जिंदगी शुरुआत से ही ऐसी थी। इवन प्रेगनेंसी के अंदर भी लास्ट के कुछ महीनों के अंदर टीटू की मां शांति सिंह बहुत ज़्यादा बीमार पड़ गई थी और उसे हॉस्पिटलाइज भी करवाना पड़ा। काफ़ी टाइम तक वो हॉस्पिटल में रही और उसके बाद फाइनली डिलीवरी हुई और टीटू सिंह बाहर आया। टीटू सिंह के साथ साथ उसके 5 और बड़े भाई बहन, टीटू सबसे छोटा, बट पांचों भाई बहन बिल्कुल नॉर्मल, उनके अंदर इस तरीके के कोई भी अटैक कभी नहीं आए। इसीलिए टीटू सिंह की मां और उसके पिता के लिए ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा नहीं थी। शांति सिंह बहुत ज़्यादा कंफ्यूज कि आखिर वो करे तो करे क्या। जन्म के साथ ही उसके माता पिता समझ चुके थे कि उनका बच्चा नॉर्मल नहीं है, बिल्कुल भी बाकी 5 बच्चों की तरह नहीं है। और जैसे जैसे टीटू बड़ा हुआ, जब 2 साल का हुआ, उसने बोलना शुरू किया। उसके बाद वो सारी समस्याएं धीरे धीरे बाहर भी आने लगी और 2 साल की उम्र में ही वो पैनिक अटैक्स भी शुरू हो चुके थे जो अब उनको आने वाली जिंदगी में बहुत ज्यादा डराने वाले थे। 2 साल की उम्र के बाद से जैसे जैसे टीटू को समझ आने लगी, उसने परिवार के अंदर हर एक इंसान को बहुत ज्यादा हेट करनी शुरू कर दी। वो किसी के साथ भी कभी हंस के बात नहीं करता, कभी किसी को खुश भरी निगाहों से देखता ही नहीं, सभी से वो जस्ट चिड़चिड़ा रहता। इवन कि जब भी उसकी माँ उसके लिए खाना लेकर जाती, वो उस बात के ऊपर भी भड़क जाता कि नहीं, उसे खाना नहीं खाना। बट किसी को भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब कुछ टीटू कर क्यों रहा है। खैर, इस परिवार की बात करें तो परिवार बिल्कुल नॉर्मल सा मिडिल क्लास फैमिली, घर में ज्यादा कुछ सुख सुविधाएं नहीं, बट इतना था कि वो अपने बच्चों को पढ़ा लिखा रहे थे, अच्छी एजुकेशन दिलवा रहे थे, उनका फ्यूचर बना रहे थे। शांति सिंह पूरी मेहनत कर रही थी कि आखिर किस तरीके से पैसा बचाया जाए। अपने बच्चों के वो कपड़े भी अपने हाथ से ही बनाती, वो सर्दियों वाले स्वेटर वो अपने हाथ से ही बुनती और गर्मियों में तो वो टी शर्ट वगैरह खुद ही सील देती कपड़ा लाकर बाहर से। और ये चीज़ ऑब्वियसली टीटू को बहुत ज़्यादा नापसंद थी। जी हाँ, जैसे जैसे टीटू और बड़ा होता गया, वो अपने माँ बाप को ये कह रहा था कि आखिर तुम ये किस तरीके का लाइफस्टाइल जी रहे हो, ये लाइफस्टाइल उसके लायक नहीं है। क्यों? क्योंकि उसकी इच्छाएं और भी बहुत ज़्यादा बड़ी हैं। इनफैक्ट आप बस सोच कर देखिए, सिर्फ 2.5 साल का बच्चा अपनी माँ की फटी हुई साड़ी की उसे कंप्लेन कर रहा है। ना सिर्फ कंप्लेन कर रहा है बल्कि ये कह रहा है कि आपने तो ये जो पायदान होते हैं जिसके ऊपर हम पैर रखकर कमरे के अंदर घुसते हैं या फिर कहीं भी अंदर घुसते हैं, वो मैट्स आपने डाले हुए हैं। वो अपनी माँ को ये सब कुछ बातें कह रहा है। इनफैक्ट जब भी ये टीटू पूरे घर के अंदर घूमता अपने उस पैनिक अटैक के अंदर और पूरे घर के अंदर कहीं भी उसे कुछ मैला कुचैला दिखता या फिर घर के अंदर कोई टूट फूट दिखती तो वो सीधा जाकर सभी को ये चिल्लाने लग जाता कि आपने अभी तक इस घर को रिपेयर क्यों नहीं करवाया, मैं इस तरीके का लाइफस्टाइल नहीं जी सकता। इनफैक्ट जब भी पूरे परिवार को कहीं बाहर जाना होता तो ऑब्वियसली हम मिडिल क्लास लोग वाले बस या फिर ट्रेन का ही इस्तेमाल करेंगे। बट जैसे ही टीटू किसी भी बस या फिर ट्रेन के अंदर बैठता तो उसको इतनी ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन होती कि वो अपने पूरे परिवार के ऊपर ये चिल्लाने लग जाता कि आखिर हम गाड़ी का इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहे, हमारे पास कोई गाड़ी क्यों नहीं है, हम उसके अंदर क्यों नहीं चल सकते। जबकि टीटू आज तक कभी किसी गाड़ी के अंदर बैठा ही नहीं था, तो आखिर उसे किस तरीके से पता था कि गाड़ी का सफ़र कैसा होता है, उसके अंदर कैसे फील होता है। और 3 साल की उम्र के आसपास टीटू ने एक नया ही वर्ड बोलना शुरू कर दिया अपने माता पिता के सामने, और वो था आगरा। जी हाँ, आगरा शहर जो कि उनके गांव से तकरीबन 8 मील दूर था और टीटू आज तक कभी आगरा गया भी नहीं था। और ना सिर्फ टीटू कभी आगरा गया था बल्कि इस पूरे परिवार का आगरा से कोई लेना देना नहीं, ना ही उनका कोई रिश्तेदार वहां पर रहता, ना ही कोई उनका बिजनेस जो कि आगरा में चलता हो। तो आखिर टीटू के माइंड में आगरा क्यों घूम रहा था? वो रोज 2-3 बार अपने माता पिता के सामने जिद कर रहा था कि मुझे आगरा लेकर चलो, मुझे आगरा लेकर चलो। अब ऑब्वियसली माता पिता इतने छोटे बच्चे की बात मानकर उसे आगरा तो लेकर जाने से रहे, इसलिए वो हमेशा उसे मना कर देते और जैसे ही वो ना सुनता वही उसका पैनिक अटैक दोबारा से शुरू हो जाता। जब टीटू के माता पिता ने उसे डॉक्टर को भी दिखाया और डॉक्टर ने भी ये जवाब दे दिया कि नहीं, वो बिल्कुल फाइन है, उसको कुछ भी नहीं हुआ और वो मेडिकेशंस की सहायता से ठीक हो भी नहीं सकता, ये जस्ट एक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है। अब उसके माता पिता सब कुछ छोड़ छाड़ कर सिर्फ वेट ही कर सकते थे कि आखिर उनका बच्चा कब ठीक होगा। उनको जस्ट ये उम्मीद थी कि जब वो बड़ा होगा तो धीरे धीरे उसकी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो जाएगी, बट वो बिल्कुल गलत थे। इस खाट वाले इंसिडेंट के कुछ ही दिनों बाद इनके साइड में रहने वाले पड़ोसियों का परिवार अपने बच्चे को साथ लेकर आया। उनके बच्चे के सिर में से खून आ रहे थे, उसने ऐसे अपने सिर को पकड़ा हुआ था। वो जैसे ही टीटू के घर पर आए, उस बच्चे के माता पिता टीटू की माँ को बोलने लगे कि तुम्हारे टीटू ने हम मेरे बेटे का सिर गन्ने से मार मार कर फोड़ दिया है, अब इसका करे तो करे क्या। ऑब्वियसली टीटू के माता पिता ने उनको सॉरी बोला कि आगे से हम अपने बच्चे को संभाल कर रखेंगे। बस आप जस्ट सोच कर देखिए कि एक 3 साल का बच्चा आखिर क्या कुछ कर रहा है, वो किस हद तक जा रहा है। खैर, इस इंसिडेंट के भी कुछ ही दिनों बाद टीटू अपनी मां के साथ बाजार में था और उसकी मां को एक ज्वेलरी की शॉप पर एक हार पसंद आया। टीटू की मां उस दुकान के बाहर खड़ी होकर शीशे से उस हार को देख रही है और साइड में खड़े हुए टीटू ने जैसे उसकी मां की तरफ देखा कि हाँ, उसकी मां को यह हार पसंद है, बट उनके पास इतने पैसे नहीं है कि वो इस हार को खरीद सके, तो टीटू सीधा उस दुकान के अंदर गया और दुकानदार को बोलने लगा कि यह हार मेरी माँ को दे दो। बट ऑब्वियसली वो दुकानदार बच्चे की बात तो नहीं मानने वाला था। टीटू की माँ भी उसके पीछे पीछे गई, वो हार लेने से मना करने लगी। बट टीटू ने उस दुकानदार को धमकी देनी शुरू कर दी कि अगर तुम ये हार मेरी माँ को नहीं दोगे तो तुम अपना हिसाब लगा लेना, मैं तुम्हारा वो हाल करूंगा जो तुम समझ भी नहीं सकते। उस टाइम पर तो शांति सिंह टीटू को पकड़कर जैसे तैसे अपने घर ले आई और आते ही वापस उसका वो पैनिक अटैक शुरू हो चुका था। बट इस इंसिडेंट के बाद से टीटू की माँ और उसके पिता ने ये सब कुछ डिसाइड कर लिया कि हम आज के बाद कभी भी टीटू को मार्केट में नहीं लेकर जाएंगे, क्योंकि अगर उसने ये बातें अगर किसी और व्यक्ति को भी बोली तो ऑब्वियसली मार्केट में हमारी बहुत ज़्यादा बेइज्जती होगी। सभी लोग बस यही सोचेंगे कि अपने बच्चे को भी कंट्रोल करके नहीं रख सकते। बट जो चीज़ इस परिवार को बहुत ज़्यादा परेशान कर रही थी वो थी इस पूरे के पूरे पैनिक अटैक्स के बाद वो वर्ड्स बोलना, शर्स वर्मा शर्स वर्मा शर्स वर्मा। ये चीज़ सभी के सभी लोगों के माइंड से समझ से परे थी कि आखिर इस चीज़ का मतलब क्या है, क्योंकि वो जो पैनिक अटैक करता है उसके बीच में जो भी कुछ बोलता है वो सब कुछ समझ आता है, बट एंड में जो वर्ड्स बोलता है शर्स वर्मा शर्स वर्मा, इसका मतलब पूरे परिवार को अभी तक समझ ही नहीं आया कि आखिर वो इसका किस तरीके से मतलब पूछे। वो बार बार इस टीटू से पूछते हैं कि शर्स वर्मा का मतलब तो बता रहे आखिर क्या है, बट टीटू कुछ भी बताने से मना कर देता। धीरे धीरे टाइम बीतता रहा और अप्रैल 1987 का टाइम आ चुका था। जी हाँ, अप्रैल 1987 में वो दिन बिल्कुल नॉर्मली शुरू हुआ। सभी लोग अपने अपने काम पर गए हुए थे। शांति अपने किचन के अंदर खड़ी होकर खाना वाना बना रही थी और छह के छह बच्चे इधर उधर खेल रहे थे। तभी सडनली टीटू उस खेल को छोड़कर अपनी माँ के साथ आकर खड़ा हुआ और उससे बातें करने लगा। वो जो बातें कर रहा था वो बिल्कुल भी खास नहीं थी, बट जो घर का सबसे बड़ा बेटा था वो अपने खेल को छोड़कर सीधा किचन में आया अपनी माँ के पास और पूछने लगा अपनी माँ से कि मम्मा पापा आगरा से वापस कब आएंगे। अब रिमेंबर, टीटू आगरा के साथ बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड है और जैसे ही उसने आगरा वर्ड सुना अपने भाई से, वो बहुत ज़्यादा जोर से चिल्लाने लग गया कि मम्मा मुझे भी आगरा लेकर चलो, मुझे भी पापा के साथ जाना है, मुझे भी वहां पर घूमना है। इससे पहले कि टीटू की माँ उसे कुछ समझा पाती या फिर उसकी बातों का रिप्लाई कर पाती, टीटू उस किचन से सीधा बाहर निकला, अपने कमरे में गया, अपना बैग खोला, उसके अंदर काफी सारे कपड़े वगैरह डाले, अपने बैग को कंधे के ऊपर रखकर सीधा घर से बाहर की तरफ भागा। अब जैसी ये चीज टीटू की माँ और उसके बड़े भाई ने देखी, वो भी उसके पीछे भागे, कहीं ये कहीं चला ना जाए या फिर ये कहीं गुम ना हो जाए। वो भी उसके पीछे पीछे भाग रहे हैं रोड के ऊपर। उसका बड़ा भाई टीटू को उस रोड से पकड़कर वापस घर के अंदर लेकर आया और जैसे ही टीटू की माँ ने अपने बड़े बेटे को देखा तो उसकी आंख के ऊपर एक बहुत बड़ा काला काला धब्बा सा हो चुका था। ऑब्वियसली टीटू ने अपने बड़े भाई को इतनी जोर से आंखों के ऊपर मारा कि वो नील पड़ गया उसकी आंखों के ऊपर। और जैसे ही उसकी माँ ने देखा टीटू को, उसने कहा कि चलो अपने बड़े भाई से सॉरी मांगो। बट इनफैक्ट सॉरी मांगने की बजाय टीटू तो और जोर से अपने बड़े भाई के ऊपर चिल्लाने लग गया और ना सिर्फ चिल्ला रहा था बल्कि जो बैग वो अपने साथ लेकर गया था उस बैग से ही अपने बड़े भाई को मारने लगा। उस बैग को लेकर पूरे घर के अंदर इधर उधर घूमने लगा। ऑब्वियसली सभी लोग समझ चुके थे कि टीटू का पैनिक अटैक दोबारा से शुरू हो चुका है। टीटू की मां और उसके बड़े भाई ने मिलकर टीटू को जोर से पकड़ा और उसको शांत करने की कोशिश करने लगे, क्योंकि उनको पता था कि ऐसे पैनिक अटैक्स के अंदर टीटू ना सिर्फ किसी और को बल्कि खुद को भी नुकसान पहुंचा सकता है। वो किसी भी चीज को उठाकर या तो सामने फेंकेगा या फिर खुद को मारने की कोशिश करेगा। इसलिए इन दोनों ने मिलकर टीटू को पकड़कर नीचे बैठाया और बहुत देर तक वेट करने के बाद इस पूरे पैनिक अटैक का एंड करते हुए शर्श वर्मा शर्श वर्मा चिल्लाना शुरू कर दिया। अब दोनों यानी कि टीटू का बड़ा भाई और टीटू की मां शांत हो चुके थे कि हाँ फाइनली अब इसका पैनिक अटैक खत्म हो चुका है, अब ये बिल्कुल नॉर्मल बच्चा है। बट अब की बार जैसे ही टीटू का पैनिक अटैक खत्म हुआ, ना सिर्फ उसने शर्श वर्मा शर्श वर्मा चिल्लाना शुरू किया बल्कि अब की बार वो एक और स्पेसिफिक चीज बोल रहा था। जी हाँ, अब की बार वो बहुत जोर जोर से एक रेडियो स्टोर चिल्ला रहा था जो कि आगरा में है। Radio store Agra, radio store Agra, ये बहुत जोर जोर से चिल्ला रहा था। और जैसी ये चीज उसकी माँ ने सुनी, उसकी माँ समझ चुकी थी कि ये मौका है पूछने का टीटू से कि आखिर वो किस रेडियो स्टोर की बात कर रहा है और उसके पीछे का राज क्या है जो आज तक उसने कभी किसी को नहीं बताया। ये दोनों यानी कि टीटू का बड़ा भाई और टीटू की माँ टीटू को बहुत गौर से सुनने लगे और जैसे ही उसका वो पूरा का पूरा पैनिक अटैक खत्म हुआ, उसने रेडियो स्टोर वगैरह चिल्लाना बंद किया। उसके बाद टीटू की माँ उसको वहीं छोड़कर अंदर की तरफ गई। उसने अपने बड़े बेटे को बुलाया और कहा कि तुम आगरा जाओ और उस रेडियो स्टोर को देखो जिसके बारे में टीटू बात कर रहा था। अपनी माँ की ये बात सुनते ही टीटू का बड़ा भाई घर से बाहर निकला, अपने एक दोस्त के घर पर गया और वो अपने दोस्त को साथ लेकर सीधा आगरा के लिए निकले। और कुछ घंटे अब बीत चुके थे। टीटू की माँ को कोई उम्मीद नहीं थी कि उसका बड़ा बेटा कोई यूजफुल इन्फॉर्मेशन लेकर अपने साथ आएगा घर पर। बट जैसे ही कुछ घंटों बाद टीटू का बड़ा भाई यानी कि सबसे बड़ा बेटा घर में वापस आया और जैसे उसने अपनी माँ को देखा, उसकी माँ उसके चेहरे के हाव भाव पढ़ चुकी थी। उसने बहुत गौर से, बहुत ही शॉक्ड रिएक्शन के साथ अपनी माँ को देखा। उसकी माँ तुरंत भागती उसके पास आई और पूछने लगी कि क्या तुम्हें वो रेडियो स्टोर मिला। बदले में सामने खड़े हुए बेटे ने इस क्वेश्चन का रिप्लाई करने की बजाय जस्ट यही कहा कि कल हमारे घर पर कुछ मेहमान आने वाले हैं। ये बात टीटू की माँ ने अपने पति को नहीं बताई। उनको लग रहा था कि जस्ट ये सब कुछ एक मजाक हो सकता है। बट अगला दिन आ चुका था और अगले दिन दोपहर के टाइम पर एक गाड़ी टीटू के घर के सामने आकर रुकी और उसके अंदर से 6 लोग निकले। इसमें से एक लड़की जिसकी उम्र 30 से ऊपर की थी और उसने पूरे तरीके से लाल रंग का लहंगा चुन्नी पहना हुआ था, वो इस गाड़ी से बाहर निकली। इसके अलावा 2 और आदमी जिन्होंने पूरा सूटेड बूटेड अच्छी सी जैकेट पहनी हुई थी। इसके अलावा एक और ओल्डर कपल जो तकरीबन 60 साल के आसपास लग रहे थे, उन्होंने भी सूट और अच्छे अच्छे कपड़े पहने हुए थे। ये सारे लोग तकरीबन 6 लोग इस गाड़ी से बाहर निकले और अब टीटू के घर के सामने खड़े थे। जैसे ही आस पड़ोसियों ने इन 6 लोगों को इस गाड़ी से बाहर निकलते हुए देखा, सभी लोग समझ चुके थे कि ये लोग यहाँ लोकल तो नहीं लगते और ऑब्वियसली ये गाड़ी के अंदर आए हैं, इतने अच्छे अच्छे कपड़े पहने हुए हैं, मतलब ये बहुत ही मोटी पार्टी है, इनके पास बहुत सारा पैसा है। टीटू के घर के सामने खड़े होकर वो दरवाजे पर वेट कर रहे थे कि कोई उनको बाहर आएगा लेने के लिए, वो घर के अंदर लेकर जाएगा। बट पूरे परिवार ने टीटू के ये डिसाइड किया था कि हम उन लोगों से मिलने के लिए नहीं जाएंगे, इनफैक्ट टीटू को उनको मिलने के लिए भेजेंगे और देखेंगे कि आखिर उसका रिएक्शन क्या रहता है। सो जैसे ही टीटू की मां ने देखा कि वो गेस्ट आ चुके हैं, वो गाड़ी रुक चुकी है और वो सभी लोग बाहर निकल चुके हैं, उसने तुरंत टीटू को आवाज लगाई और कहा कि जाओ बाहर जाकर अपने गेस्ट को अंदर लेकर आओ, उनको ग्रीट करो और अंदर लाकर बैठाओ यहां पर। तो जैसे ही टीटू अपने घर से बाहर निकला, अपने घर का मेन दरवाजा खोला, उसने 6 लोगों को देखा। इससे पहले शांति ने इतनी जोर की खुशी वाली आवाजें, खुशियों से भरी हुई आवाजें टीटू के मुंह से आज तक नहीं सुनी थी। जी हाँ, अंदर बैठी शांति को बाहर टीटू बहुत जोर जोर से हंसता हुआ दिखाई दिया। वो इन 6 लोगों को देखकर इतना ज़्यादा खुश था जो उसने ज़िंदगी में पहले कभी नहीं देखा था। जी हाँ, इस पूरे पॉइंट के बाद से ही ये पूरी मिस्ट्री अब सॉल्व होने वाली थी। टीटू ने बहुत जोर से आवाज़ लगाकर शांति और अपने बाकी भाई बहनों को बुलाया कि जल्दी जल्दी बाहर आओ, इन गेस्ट का welcome करो। और सभी के सभी लोग बाहर आए, इन 6 के 6 लोगों का welcome करते हुए अपने साथ अपने घर के अंदर लेकर गए। वो घर के ड्राइंग हॉल के अंदर बैठे हुए थे। वो लाल साड़ी वाली लड़की जिसकी उम्र 30 साल से ऊपर की थी थोड़ी सी, वो सामने बैठी हुई थी और टीटू जस्ट उसके साइड में जाकर बैठा और जस्ट वो बार बार उस लाल साड़ी वाली लड़की को ही बहुत देर से घूर रहा था, जैसे कि उसकी आंखें बिल्कुल लॉक हो चुकी हों इस लड़की के ऊपर ही। अभी तक ये पूरा का पूरा कमरा बिल्कुल शांत, किसी ने एक वर्ड भी नहीं बोला। सभी लोग बस बैठे हुए चारों तरफ एक दूसरे को देख रहे थे और इस साइलेंस को तोड़ते हुए जस्ट टीटू ने उस लड़की की तरफ देखा और गौर से देखते हुए बोला कि तुम थोड़ा सा और मेरे पास में आकर बैठो। और उस लड़की ने बिल्कुल वैसा ही किया। वो उसने अपनी कुर्सी थोड़ी और खिसकाई और टीटू के बिल्कुल पास में आकर बैठ चुकी थी। अब सभी लोग इन दोनों को ही देख रहे हैं और टीटू ने उस लड़की की तरफ देखा और कहा कि क्या तुम मुझे जानती हो? बट उस लड़की ने साफ मना कर दिया कि नहीं, मैं तो तुम्हें नहीं जानती। बट सामने बैठे हुए इस टीटू ने कहा कि मैं तुम्हें जानता हूं, I know, तुम्हारा नाम Uma है। जैसी ये चीज़ उस लड़की ने सुनी, उस लड़की के होश उड़ गए। उसको समझ नहीं आया कि आखिर इस 3 साल के बच्चे को मेरा नाम कैसे पता है। उस लड़की का नाम सच में Uma था और अपना नाम उस 3 साल के बच्चे के मुंह से सुनकर वो इतनी ज़्यादा हैरान हुई। वो पूछने लगी कि आखिर तुम मुझे किस तरीके से जानते हो। अभी तक Uma को तो समझ में नहीं आया कि आखिर ये बच्चा उसके बारे में कैसे जानता है। इनफैक्ट उस टीटू ने ही दोबारा से बोलना शुरू किया कि क्या तुम्हें याद है हम उस ट्रेड फेयर मेले में गए थे और वहां पर हम रानू और सोनू को साथ में लेकर गए थे, वहां पर हमने मिठाइयां भी खाई थी। अभी तक जो सामने बैठी हुई Uma बहुत ज़्यादा हैरान थी, वो अब बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड भी थी क्योंकि ये चीज़ें उसको याद नहीं थी। बाद में उसको याद आई कि हाँ ये सब कुछ चीज़ें हुई थी, लेकिन ये सब चीज़ें इस टीटू यानी कि छोटे से बच्चे को किस तरीके से पता है, ये तो उसकी पर्सनल बातें थी। अब ये सारी बातें चल ही रही थी कि टीटू की माँ शांति सिंह वो खड़ी हुई, सभी लोग उसको देख रहे हैं कि आखिर ये क्यों खड़ी हुई है। उसने जस्ट किसी को बिना बताए वो उस ग्रुप से बाहर निकली, अपने दूसरे कमरे में गई, वहां से कैंची उठाकर लाई और कैंची उठाकर सीधा वो टीटू के पास आई, टीटू के सिर को पकड़ा, इस तरीके से टेढ़ा करके उस कैंची से टीटू के साइड वाले बाल काटने लगी। अभी तक किसी को भी समझ नहीं आया कि आखिर उसकी मां अपने बेटे के ही बाल क्यों काट रही है। बट इस टाइम पर भी टीटू बहुत ज्यादा मुस्कुरा रहा है, वो बहुत ज्यादा खुश है क्योंकि उसे पता है कि अब आगे क्या होने वाला है। आखिर इस कमरे के अंदर अब क्या चल रहा था ये समझने के लिए हमें वापस एक दिन पीछे जाना पड़ेगा, जब शांति का बड़ा बेटा अपने दोस्त के साथ उस आगरा शहर में गया था, वहां पर उस रेडियो स्टोर को ढूंढने के लिए जिसका वो पता बता रहा था उसका ही सबसे छोटा भाई यानी कि टीटू। जैसे ही टीटू का सबसे बड़ा भाई आगरा में पहुंचा, वहां जाकर उसने अलग अलग दुकानों के ऊपर पूछना शुरू किया कि आखिर यहाँ कोई ऐसा रेडियो स्टोर है क्या, लेकिन उसको कहीं भी वो रेडियो स्टोर दिखाई नहीं। बहुत जगह पर पूरे आगरा शहर में इतने घंटों तक घूमने के बाद फाइनली उसको एक रेडियो स्टोर मिला जो बहुत बहुत हद तक उस चीज़ से मैच कर रहा था जो उसका सबसे छोटा भाई अपने उन पैनिक अटैक्स के दौरान चिल्लाता था। जी हाँ, यहाँ पर एक रेडियो स्टोर था जो कि अभी आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे होंगे। ये रेडियो स्टोर कुछ और नहीं बल्कि सुरेश वर्मा रेडियो स्टोर था। और जैसे ही ये चीज़ उस सबसे बड़े भाई ने देखी, वो समझ चुका था कि हाँ, इसी चीज़ के बारे में उसका सबसे छोटा भाई यानी कि टीटू बार बार चिल्लाता है। वो जो शर शर्मा शर शर्मा चिल्लाता था वो बच्चों वाली आवाज़ थी, वो पूरे क्लियरली वर्ड्स बोल नहीं पा रहा था। असल में वो कहना चाह रहा था सुरेश वर्मा। सो जैसे ही टीटू के बड़े भाई ने वो स्टोर देखा, वो तुरंत उस स्टोर के अंदर गया और उस स्टोर के अंदर ही काउंटर के ऊपर बैठी हुई थी Uma. जी हाँ, जैसे ही उसने Uma को देखा, Uma को तो लगा कि जैसे कोई कस्टमर ही होगा और वो पूछने लगी कि हाँ जी बताओ आपको क्या चाहिए। बट सामने खड़े हुए इन दोनों लड़कों ने काउंटर पर बैठी हुई Uma को समझाना शुरू किया कि आखिर हम यहाँ पर क्यों आए हैं, हमें किस चीज़ के बारे में आपसे जानकारी लेनी है। और जैसे जैसे Uma और इन दोनों लड़कों के बीच में बातें होती गई, टीटू का बड़ा भाई समझ चुका था कि आखिर इस दुकान के अंदर क्या चल रहा है और उसके घर के अंदर क्या चल रहा है, ये दुकान और उसका घर किस तरीके से आपस में पूरे तरीके से इंटरकनेक्टेड है। Uma ने बताना शुरू किया कि ये दुकान असल में उसके पति की दुकान है, बट उसके पति का 3.5 साल पहले मर्डर हो गया था, उसको गोली मारी गई थी और उसके बाद से ही वो इस दुकान को संभालती है, अपने घर को चलाती है। और उसके पति का नाम असल में सुरेश वर्मा ही था और उसके पति के नाम पर ही ये दुकान है, सुरेश रेडियोज। जी हाँ, सुरेश वर्मा, आप समझ गए होंगे वही दो वर्ड्स जो बार बार टीटू अपने उन्हीं पैनिक अटैक्स के एंड में कहता था, अपने पैनिक अटैक को एंड करने से पहले शर वर्मा शर वर्मा, वो असल में सुरेश वर्मा थे। इनफैक्ट जिस तरीके से सुरेश वर्मा का मर्डर किया गया था उस चीज़ की डिटेल्स बहुत बहुत हद तक, या फिर मैं कहूँ एग्जैक्टली मैच हुए टीटू के बर्थ के साथ। ये न्यूज़ पूरे इलाके में बहुत भयंकर तेजी से फैली और ना सिर्फ फैली बल्कि भारत से बाहर भी ये खबर पहुंच चुकी थी और बहुत सारे प्रोफेसर्स अलग अलग यूनिवर्सिटी से यहाँ इस घर पर आए और उन सभी प्रोफेसर्स ने यही कंक्लूजन निकाला कि जब 3.5 साल पहले सुरेश वर्मा का मर्डर किया गया था गोली मारकर, उस टाइम पर उसकी स्पिरिट निकलकर सीधा टीटू सिंह के शरीर के अंदर जा चुकी थी। इन इजी वर्ड्स, सुरेश वर्मा पुनर्जन्म लेके सीधा टीटू के शरीर में आ चुका था और इसीलिए वो अपने हर पैनिक अटैक के बाद शर वर्मा शर वर्मा यानी कि सुरेश वर्मा बोलता था, क्योंकि यही उसका असली नेम था पिछले जन्म में। अब क्योंकि सुरेश वर्मा की जो फैमिली थी वो अच्छा उनका बिजनेस, अच्छा उनका लाइफस्टाइल, अच्छे उनके पास पैसे भी थे, तो ऑब्वियसली सुरेश वर्मा को अपनी वही पुरानी वाली लाइफस्टाइल टीटू सिंह की लाइफस्टाइल के साथ मैच करनी थी। इसीलिए टीटू को कभी भी अपने घर के अंदर वो गंदगी नहीं पसंद, वो टूटा फूटा घर नहीं पसंद, वो खाना पीना नहीं पसंद, फटी पुरानी साड़ियां नहीं पसंद। और इसीलिए वो जो टीटू की मां जब उस सुनार की दुकान के बाहर खड़ी होकर वो हार जब देख रही थी और जब उसको लेने का वो मन था, तब टीटू ने जाकर अंदर दुकानदार को कहा था कि या तो ये हार दे दो वरना मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा। और जब टीटू की मां शांति सिंह अपने कमरे में गई थी वो कैंची लेने के लिए ताकि टीटू के बाल काट सके, असल में वो बर्थ मार्क दिखा रही थी। टीटू के जो स्कल के ऊपर यहाँ एक बर्थ मार्क था और जैसे ही वो बर्थ मार्क इस पूरे आए हुए गेस्ट यानी कि परिवार ने देखा, Uma ने देखा, Uma समझ चुकी थी कि आखिर ये बर्थ मार्क यहाँ पर क्यों है। जी हाँ, जब सुरेश वर्मा की गोली मारकर हत्या की गई थी तो एग्जैक्टली इसी जगह पर उसको वो गोली लगी थी और बिल्कुल एग्जैक्टली उसी जगह पर यहाँ टीटू सिंह के सिर के ऊपर वो बर्थ मार्क था। और एग्जैक्टली जिस दिन सुरेश वर्मा का मर्डर किया गया था गोली मारकर, एग्जैक्टली उसी दिन टीटू की माँ, जब वो टीटू प्रेगनेंसी के अंदर था, टीटू की माँ की बहुत भयंकर तबीयत खराब हुई और उसे हॉस्पिटल में भर्ती करवाना पड़ा और तब तक उसे भर्ती करवा कर रखा गया जब तक कि टीटू की डिलीवरी नहीं की गई। जब ये सारी चीज़ें उन दोनों परिवारों के बीच में डिस्कस हुई तब शांति सिंह और शांति के पति यानी कि टीटू के माता पिता दोनों ही ये चीज़ एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये सारी चीज़ें पता लगने के बाद टीटू उस परिवार को छोड़कर वापस इन Uma के साथ रहने लगेगा। बट जब ये चीज़ टीटू के साथ डिस्कस की गई तो टीटू ने साफ मना कर दिया कि नहीं, मैं आप सभी के साथ ही रहूँगा, बट मैं इस परिवार के साथ भी अपना पूरा टच बनाकर रखूँगा। मेरे असल माता पिता यही हैं, शांति सिंह और उसके जो असल पिता हैं वो सारे यही हैं, बट मैं इस परिवार के साथ आता जाता रहूँगा। उसके बाद दोनों फैमिलीज़ के बीच में अच्छा बॉन्ड बना और इस बॉन्ड के बदले दोनों के दोनों परिवार आपस में घुलते मिलते गए और टीटू भी यहाँ पर आने जाने लगा, वो परिवार भी यहाँ पर टीटू से मिलने के लिए आने लगा और धीरे धीरे टाइम बीतता रहा, टीटू बड़ा होता गया और बड़े होकर फाइनली अपने अडल्ट एज के अंदर आकर उसने अपनी पढ़ाई पूरी करी और पढ़ाई पूरी करने के बाद आज टीटू एक यूनिवर्सिटी के अंदर प्रोफेसर बन चुका है, वो यूनिवर्सिटी के अंदर टीचर बन चुका है, आज बच्चों को पढ़ा रहा है। खैर, आपको इस story के ऊपर कितनी क्रेडिबिलिटी लगती है आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं, या फिर आप अपने विचार ज़रूर मुझे शेयर करें, या फिर आपको कोई ऐसा इंसिडेंट पता हो जो आपको लगता है कि आपके साथ पहले हो चुका है और वो अब दोबारा हो रहा है, तो आप उसके बारे में भी कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं। या फिर अगर आपको अपनी कोई story शेयर करनी हो तो ये मेरी Instagram ID, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप मुझे वहाँ फॉलो जरूर कर लें। यहीं पर मेरा ब्रॉडकास्ट चैनल है, यहाँ पर मैं story से रिलेटेड बैक story फुटेज और फोटोज़ अपलोड करता हूँ, तो आप मुझसे वहाँ बात कर सकते हैं, आप उस ब्रॉडकास्ट चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। खैर, पिछली वीडियो का शाउट आउट MAK को and comment pick me to get shout out in next video. मिलता है अगली वीडियो में, ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।